है प्रोशनी जक मडए कावधर में को कहावत है कि अधा नमस्कार आप देख रहे हैं चौपाल समाचार समाचार की हर खबर समाज पर करती है नाज इस खबर को आपको दिखाने जा रहा हूं ये भी सीधे सीधे समाज से जुड़ि है और सम्मंधित है कोईली पंचायत के वाड नंबर 15 से चुनाब का दंगल सुरू हो गया है आप सभी ने समझ लिया है देख लिया है और यह जो दंगल है उस दंगल में जनता की क्या सितिया उसको हम लोग जानने आए हैं यहां कोईली पंचायत के वाड नंबर 15 के जो निवासी हैं जो लोग हैं वो क्या महसूस कर रहे हैं उस पर बात करने आए हैं और आज हम बात करेंगे निस्पक्ष रूप से मैं बता दूं कि यह कार्ज करम समाजी क्या और उसमें किसी भी वैक्ति पिछे इसको लेका चर्च करें लोगों की बात को सुनें समझें और अपना मंतब्य कमेंट के माध्यम से जरूर दें साथी साथ मैं यह भी कहना चाहूंगा गांव गराम में देखा गया है कि लोग बात अपनी रखते समय सब्द के चैन में गलती कर सकते हैं तो हम पहले ही आपको बताएंगे आप को युवा है आप ही सुरू करते हैं कोईली पंचायत 15 नंबर वाड कितना विक्सित हो सका है सब मुख्याजियार के महनत से सर देखा जाए तो पांच साल में यहां विकास के कोई काम नहुआ है सर हम लोग बेंगा एक चोटा सा कसवा है जिसमें सर तीन पंचायत आता है हम लोग सर कोईली गाउं से है यहां 15-16 दूवाड है सर दूवाड में सर घूम के देखिया न तो यहां विकास को काम नहुआ है जैसे सर देख लिजिए नलजल योजना उसका तर नामे छोड़ दीजिए नलजल योजना सिर्फ पेपर के काम हुआ बिहार सरकार का मने सब से पूर्ण पूर्ण रूपें कोई काम नहुआ यह तो क्या नाम बताए आपने अमीद कुमार यह मीद अपनी बात रख रहे हैं और कह रहे हैं कि यहां पर काम नहीं हुआ है अच्छा और आपका क्या सुनाम हुआ है कि लोग लुक्त नहीं करें की समया अपने के रोड के रोड के रोड के रोड ना बन ले नौ अच्छा और आप द्रस्वकों मैं पहले बतादू सभी लोग उस्तर प्रस्ण ले ले लेते हैं और जबाब भी लोग बाद जरूर चर्चा करेंगे चौपाल में और इस पर हुआ पर लेता है अब है लेकर आप लोग चर्चा किये हैं आम सभागराम सभार में उहाँ सारा चर्चा है लेकिन कोई सुनवाइं नहीं हो रहा है अम सभा होता है वहां चर्चा की आम सभा में आप सब्सक्राइब करता है क्या हुआ कोई लोग अप देखें आप लोग कोई नहीं गया आप leurs-बैसिक समस्या जिसको की हम लोगों को आज अजादी के इतने सतर साज उपर बीत गए और साथी साथ जो यहां पंचायती राज विवस्था का जो स्वर्निम काल बीता है 20 वरस में तो हर 5 वरस पर मुख्या जी का चैन हुआ है सरकार योजना भेज रही है वहां पर भी काम नहीं हो रहा है और लोग बता है पूंखया जी आप लोग बनाए होंगे पिछली बात सुस्क मनें होंगे समझके का बनाता है मोख्यास घ्रम करांशा काम करें या नहीं कि हम तो नहीं जानते हैं आपको दिन मेता है नहीं दोंटब हॉन और आगे चल करके क्या करेंगे भंतर जांते हैं कि यह बात है कि हम तो खर नहीं कहेंगे कि कौन लोग बेतर है कौन क्या है लेकिन आपसे सवाल यहीं पुछेंगे कि आप ठगे गए पिछली बार अब लोग भी ठगाएं गया है अब यह बता रहे हैं कि ठगा गए पर्फ़ाने के पुरा उसका परिवार परः लिखा है हम लोग लोगने विस्वास जयता आया कि चलिये पुझा बहुत पढ़ा लिखा थोड़ा लगभग तर आप है और उसके फैल है और पाथ में चारपाथ सिछक भी है तो हम लोग लोग समझें की चलिए मगर सर धरातर परताई सा कोई कामिन नाजर आया जो सोचे उसके विप्रित हुआ अच्छे बात बताईए इस पर चुनाव हो रहा है इस पर परत्यासी बन गाएंगा पुराने मुख्या जी आ रहे हैं मगर चेहरे ना दिखा रहे हैं जनता त्यार है चेहरा देखने के लिए मगर सबाल पूछेंगे मगर अभी तक चलिया बहुत उस पर नहीं जाएंगे हम देखिजार सब्सक्राइब में बात रख दी है लेकिन बात वास्तविकता है लोगों को नहीं मदद मिल सका और लोग यहां पर पर परिशान है मताजी लोग सभी बात करते हैं क्या सुनाम हो तो देखिए यहां पर है सचाले तक हमने दिखाया है काम नहीं हुआ पैसा लेने के बाद भी लोग नहीं काम कर दो यह पैसा नहीं मिला ήτανकि बहुत रह साथ हूँ को पूरा तो यह एक मत बताईए यहां इनको समस्या इनके परोसी से हैं तो इनको नहीं हो रहा है काम तो कैसे होगा इसका निदान तो यहां परिशिती यही है कि लोगों को समस्या है अब हम आप हम लोग आते हैं चलिए इस पर चुनाब आने वाला है तो पिछले बार जो है लाइट देखा करके ठागा चाहिए जब होगा अलगी बात है ठागा आए कि नहीं वह भी बात है अब ठाकने के लिए मुख्या जी अभी लाइट लगा रहा है चुनाब है ना अभी लाइट लगा दू तिन दिन पहले अभी ता चार संगीता है तो इसमें काम नहीं होना है आरे लाइट लग गया जाके देखिए लाग हम लोग के बगल में सर नानपुर दूवार पड़ लोग यहां वही हाल है रोड के उस पार नानपुर है रोड के पार कोईली है तो हम लोग सिर्फ देखते हैं कि वहां की सुब्दा यहां की सुब्दा है जाक मार रहा है बहुत बढ़िया अच्छे बात बताईए अब इस बार हम यह नहीं कहेंगे कि आपके साथ क्या सबसे पहली बात इस बार चुनाव में जब भोट दीजिए तो सोच कर समझ कर देजिए जी पक्का पक्का लोब हमों हर वार सोचिये के देता है उल्टा उस पर भी हम चर्चा करेंगे आपको पंचायत में आप लोगों को जानकारी होगी कि पंचायती राजविवस्था के अंतरगात जनता को पावर है कि अधे रस्ता से मुख्या जी को लवटा लेंगे जानते हैं इस बात परस्ताओ के बाद मुख्या जी को गद्धी छोड़ना पड़ेगा जानते हैं आप हाई है हमको जनकारी मुझफरपूर परमंडल छेतर के अंतरगात कुड़नी कि जनता को बहुत बारा पावर है और खासकर पंचायती राज वेवस्ता में बहुत पावर है कि आधा रस्ता में अरहाई साल में मुख्या जी को कुर्सी खाली करना पड़ेगा अगर जनता चाह लेगी तो समझने हैं तो इसलिए मैं जरूर कहना चाहूंगा कि आप सभी दर्शक जो यहां देख रहे हैं समस्या बहुत गंभीर है यह कोईली का जो पंचायत है इसका वार्ड नंबर पंद्रह है और यहां की जो स्थिती है देखिए मैं जरूर कहना चाहूंगा कि इस पर अधिकारी पताधिकारी जनपरति नजर बना कर रखें और यहां की वेव जो टॉकिंण हुआ इंद्रावास के लिए जियो टॉकिंग करने के लिए लोग तो बुले कि बाइज चलो कि कर बाते हैं तो बोला गया कि दू-20 रुपया दिजी एक आदमी के जियो टुकिंग करवाईए गा तो 2000 रुपया लगे फी परदानमंद्रिया बात कर रहा है प विश्वास है कि आप घर दीजिएगा तो सर लोग कुछ लोग विरोध किया कि ना हम पैसा ना देंगे तो जीओ टॉकिंग देखे अभी तक हमारे पंच्याइत में 15 में जीओ टॉकिंग होवे न किया सचालके पैसा नहीं मिला सचाले के पैसा सचाले की पैसा इसलिए मिल पाया हम लोगके अब लेकिन की यह टॉकिंग के जियो टॉकिंग मगर हम लोग ना दिये तो पूरा पंदरा सोल वाड में जियो टॉकिंग ही ना हुआ इसमें कोई का नाम नहीं आए चले देखे समस्या हम तो थोड़ा सा यह हो गया लेकिन मैं जरूर कहना चाहूंगा आप कंक्लुजन पर आए समस्या समझ इस बार भोट सोच करके समझ कर देजिये करें गया इसा बिना लोब मों से नहीं ना ना तरुब करेंगे गया वह टॉकिंग के लिए 2000 फेर से माइब कि यह पास करा देते हैं 5000 तो इसा थोड़ी करना है चलिए अब आब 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 लोग यह पैसा है नहीं ढहीं ढ अब चुनाव गया है और इस पर चुनाव में बहतर आदमी को चुनिये हम नहीं को चुनना है लेकिन आपको चुनना है क्या पकाना जी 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 पर नहीं दिया है ठीक है चलिए तो यह बाते हैं यहां पर मैं जरूर कहना चाहूंगा कि आप सभी लोग जो भी दरसक हमारे सबर्क जानिखांगा रहें और है क्या आँको कोई फikal आपको मुषल्म भेच लेगा क्या फिर में चलिए तो आज के लिए बस इतना ही है आप सभी का बहुत भुत धन्यवाद हम लोग जुरे हैं और आगे बधी चल रहा है इसमें आप लोग को को ü मोई समस्या हो चौपाल को आप संपर कर सकते हैं दर्शकों को भी मैं कहना चाहूंगा कि नंबर में डिस्प्ले कर रहा है नंबर ए 62066 10060 आप उसे नंबर पर हमें संपर कर सकते हैं हमारे टीम आपके पास भी आएगी और चौपाल समचार में समचार रख कर देजिका को बताए जाएगा ज घास घुजगार कर्वान में इनको घंकुम कि देदी रही है तो 8000 आप कर डूदेकी अगले बार से पैसा आगे अगले आपको पैसा नहीं आप नहीं आए गाएगा समय फिर मैं टूदे डे ओस्या तो पाइसा सही सला में चले आए तिसरे बार में जो है बोला कि पाइसा इतना दो 2002-2005-2002 तो आएगा न तो नहीं आएगा इसको लेकर देखिए आपको लिखी सिकायत देना चाहिए संबंदित धिकारी को कम से कम परखंड विकास पता धिकारी को दिजिए और इस बार आपको सब चीज का इलाज एक ही है कि इस बार बेहतर चुनाब करके प्रतिधी को अपने साथ में जोड़िए और वो आपका माद पानी को यह तम आता है को नहीं आता है इसी पढ़ा हुआ सला मलब भूत पढ़ा हुआ टंग इसला हुआ यहां पर देखिए मैं फिर से दुरादू कि लोगों की जो समस्या है जो सरकार की योजना है आपने पहले भी सुन लिया है कि यहां पर सरकी स्थिति गंबीर है यह यहां पर नलजल योजना के स्थिति गरवर है यहां पर जो आवास योजना है यहां पर और भी योजना सरकार की है वह ग्राउंड तक नहीं पहुंच पा रही है तो दर्सकों के माध्यम से हम जरूर कहना चाहेंगे सम्मधित अधिकारी पता अधिकारी को कि आप इस पर न देखने बात